एह है गुलजार सिंग संदू दी कहानी शहीद, आवाज, मनप्रीत सहोता। शहीदां ते तकिये विचकार केवल एक खेत दीवित सी, पर मैंनू ओधों तकिये दा ऐना पै नई सी, जिनना शहीदां दा। इस गल्दी पुष्टी करवान ली, मैं नूरे नू पुछया, तेनू अपनिया दोहां पैना विच्चों रैमते चंगी लग दिया के जैना। नूरे दा उत्तर सुनके मेरी तसली होई के नूरे ने मेरे प्रशन दा उयो पाव गड़्या सी, जिड़ा है सी, फड़ फड़ करदा, शहीदां वाले पिपल तो एक मोर उड़्या, ते उस दा नवा नकोर खंब हवा विच डिको डोले खांदा हीठा आड़ गया। में नूना दिना विच मोर दे खंब इकठे करंदा बड़ा शौक सी, किता अब नूरे नू फड़ा के जद पजया पजया में खंब कोल पुझा ता खंब रेम ते दे हाथ विच सी, ए खंब ता मैं चुकना सी, मैं निराश्ट्या होके रेम तेनू आख्या, पर हुन ता मै चुक बैठीया, रेम तेने उत्तर दिता, कुछ भी होवे खंब ता तेनू देना ही पएगा, मैं जिद कीती, फेर ता मैं कदे भी नी दिन दी, इन्ना कहके यो मुस्करा पई, खंब ता तू दे ही देमेंगी, और तेनू पामे मैं कुझ नहीं केंदा, मैं भी मुस्करा के आख्या, चुक ले अपना खंब, उन्हें कूर के तक दियां क्या, खंब सुट के, ते परीच चुक के, उपिंड वालनू तूर पई, दूर तक मैंनू ओधी पीली चुन्नी दिखाई दिन दी रही, ते मैं उसवल इंज वेखदार्या, जिमें एस सिट्टे उत्ते पुझ चुन्दा होमा, के उसने मैंनू प्यार नाल कूरिया सी, जा किर्ना नाल। के, उयों मुसल्मान हिंदोस्तान विच रह सकनगे, जिडे हिंदू सिख बन जान, ते बाकी सब पाकिस्तान पहुंचा दित्ते जानगे, साड़े पिंड वदे रे वसों मुसल्माना दी सी, ते मुसल्मान वी कट्टड सुननी, पर की कर दे विचारे, खुशारपुर दे नेडे मुसल्माना दीयां बाई बसीयां, मतलब बहुत वड़े पिंड सन, फिर वी उथे जड़ा अड़या नेजया नलविन दित्ता गया सी, साड़े पिंड दे मुसल्मान अमृत छकन ली त्यार हो गये, एलान तो दुझे ही दिन साड़े बाबाजी ने पिंड दी तरम अम्रित लई देग त्यार करन वास्ते चाशनी दे कड़ाई चड़ाई जान लगगे ता पिछिऊं किसे स्याने दी अवाज आई एहु जे अम्रित दा की लाब ओ इनना मुसलियां दा की प्रोसा कल नू कड़े छड़े लागे फिर मुसले दे मुसले मैं पिछे मुड के तक्या था बाबा फुमन सिंग जी बोल रहे सन इनना कै के उननाने अफीम दी डबी विच्चो एक गोली कड़ी ते मुँ विच सुट के पाणी दा कोट पर लिया होर किदा नामरित चिकाया जावे पेंड़ दे स्याने आविच्चो एक ने पुच्चया चटके वड़ा बाबा जी ने अपने खुंडे दे सहारे उठ दिया आख्या बिल्कुल ठीक सब स्याने रजामंध हो गए साड़े सिख प्रामा नो उदर हलाल खलाया गया है किसे ने पाकिस्तान दियां कर्टूता वाले शारा कीता ते ओवी गउदा किसे होर ने ताईद कीती मुसल्मान विचारे चुप चाप सुन दे रहे पलो पली पांचे बक्रे चटका दित्ते गए फिशार पुर जिले दे सारे पिंडा विच जित्थे वी मुसल्मानानू सिख बनाया जा रहा सी चटके दे अम्रित नाल ही बनाया सी पद्धी, पोसी, कितना, मजारा, बिंजों बाकी गउदी पिंडा विच वी ए अमल करना सी मुसल्माना दे देल विच एक चड़ दी ते एक उत्तर दी सी पर कर कुछ भी नई सी सकदे गुरू जी ने ताँ कड़ा प्रशाद दी देग नाल अम्रित चकाया सी बापु जी ने बाबे फुमर सिंग नू हॉली जी टोक के क्या जो प्रया करोई मुड़या वा तिया नगोचा नी कड़ी दिया बाबे हुरा बापु जी नू चुप करवा देता ते फिर खूंडे दे सहारे चटके दे बल्टोया दा मुआयना करन लग पए अज मैं गौवर्नल वेख्या सी के बाबाजी ने किरपान नहीं सी पैननी हुई किरपान दी था उखूंडाई रख दे सन ते एदा चार ककीए ही सिख सन खड़ी पल विच सारे दे सारे मुसल्माना ने कंगे, कडे, कच्छे, किरपाना पैन लईया ते बोटी-बोटी करके चटका मुँ विच पॉंड लगे असी पहिलना वी हिंदूई सा सौरे और अंग जेम ने सानू जबरदस्ती मुसल्मान बना आदता सी चटके दी बोटी मुँ विच पॉंदे होए सुन्नी मुसल्मान अपने हिंदू सिख प्रावानल गल्ना का रहे सन बाबा फुमन सिंख ते होर से आने वी अपनी सरदारी ठाट विच बैठ कदी अफीम ते कदी चटके दी बोटी मुँ विच पालें दे बापुजी अपने आपनों आम जटा नानों वक्रिया के पिंडदे बाकी बंद्यानों अपने संदू होण दी विशेश्ता समझा रहे सन माराजे पटे आले दा गोत सिद्धू है ते सिद्धू संदू एक ब्राबरी हुन देने सारे मुसल्माना ने अमरित चक लिया केवल थोड़े जैकार जिनना ने पाकिस्तान जान दा फैसला दे दित्ता सी रह गह सन नूरे दे परवार विच्चों भी उत्थे कोई हाजर नहीं सी नूरे हुराने नहीं अमरित चक लिया मैं बापुजी नू बुच्च्या रोलानी पाईदा माल मैं कंगे इकडे उन्हा दे करपच आ देत्ते ने ते उन्हाने पैन भी लएने नूरे दा अब्बा साई लोक है उच अटका खान तो कतरा होंदा है खेर मैं अप्पे ने पटला मांगा वचारा बड़ा मान करदा अपना तेनू पहली याँ छेज माता नूरे दिन आली ता पास करवा आतियां सी तेरे हान दे हाली चोथी विच तक एखान दे फिर देने ते तूं सोखना लटवी विच चे ये सब बडरूसाईं दिया मेरभानिया ने बापू जी ने सारी गल मेरे कान विच ही समझा देती ते आप अपने काम विच मगन हो गए ज़द बापू जी तो बडरूसाईं दे अमरित चखन संबंदी पुच्छा गया तम बाप्पु जी ने एदर ओदर दियां कई गल्ला जोड के पिंड दी पंचायत नू यकीन दवाया के बदरू साई ने उना दे समने चटके दी बोटी मुँविच पाई सी ते फेर वी जद बाबा जी ने उना दी नियत ते शाक कीता ते बाप्पु जी नू चूठी सों खाके यकीन करवानां पे आ सी एस तरह बदरू साई दा सारा परवार अमरित्तारी हो गया सी इस वे चूठ भी की सी आज जद में शहीदां वाले पिपल कोल रैम ते तो खंब मंगया सी ते बाप विच लोई दा कड़ा सी ते सिरुत ते पिली चुन्नी एग आलवक्री है के पिली चुन्नी ने रैम ते दे हुसंदी आब ने सी छड़ी ओधे गोरे रंग नू काली चुन्नी फाब दी सी बदरू साई जाद नमाज पढ़ रहा सी ओस दे हाथ विच कड़ेतों इलावा ओदे गल विच पीला पटका सी ते नूरे दे गल विच वी उन ओ नमाज नावी पढ़ दे जी कोई होरो ननू वेखदा हुंदा एस वेले ता उना कोल के वल मैसा नूरे दा हमजमाती ते बदरू साई दा पुराणा विद्यार थी ओ विद्यार थी जिसनों सबक पुलनते वी बदरू साई ने कदी नई सी मारया ते साई वी ओ जड़ा मारन लगया नूरे नालवी ले आजने सी कारदा जे कदी नूरा येदा कारण भी पुछदा था हूं दलील दन्दा ये ते विचारा माप्यां दे कारदा एक अल्ला पुत्तर है तो अड़ा की ये तुसी ते पांजो एक कदे नू कुछ होवी जावे ते कुछ नहीं विगड़दा ते इन्ना के के साई एक जपेड नूरे दे होर जाड़दन दा सत्मी विच मैं ते नूरा मालपूर जान लग पैसा मालपूर एक ठे पढ़न करके मैं ते नूरा होर वी मित्तर हो गएसा उन्जवी बापूजी नाल साई हो रादे बहुत चंगे संबांध सान इसलिए उन्ना नू की डर सी मैं कड़ा पिंड दे किसे बंदे नू दसन लगा सां के नूरा ते नूरे दे अब्बा नमाज पढ़ रह सान मैं ओदो तेरवें वरे विच सां नूरा पंदना को वरे दा होवेगा रेम ते नूरे नालों दो वरे वड़ी सी ते मैं नू याद है के तीजी तक मैं बहुत सारे स्वाल रेम ते कुलों ही समझदा हुंदा सी ते हुन ओचरी दी परी चुकी जा रही सी बदरू साई नमाज पढ़ रहा सी नूरा बड़े शर्दा पावना लोदे कोल खड़ा सी साई दी नसवारी रंग दी दाड़ी तरती ना लगी होई सी ते कलियां वाला कुडता पोई विच लिबड़या होया सी कि पिठ पिछों बोले सो नहाल साथ सरी अकाल दे जैकारे सुनाई देन लगे शाम दे कोई चार को वज़े दा समा होवेगा असी सारे सुत उनिंद्रे जै पेंडवालनू पाज तुरे नमाज भी पूरी ना हो सकी मारे पै दे चंगी तरा कोई भी नई सी पाज साकदा नूरा ओखड के डिग पया एक चिलक दी होई बर्ची नूरे दे टेडविच खोब गई रुग पर आंद्रा ओधे टेडविचों बार निकलाईया मैं पैपीत होके बर्ची वाले वल तक क्या था कोई नीले वस्तरा वाला कोड सवार सी साही ने आख्या सरदार जी असी सिंग साज गए या असी अमरित छाक लिया एव इखो पीला पटका थे कड़ा मेरे वाल इशारा करके किसे होर ने किया ए ता सिंगा दा पुचंगी है वै मूर्खो नूरे दे टेडविच बर्ची खोबन वाले ने हांग सिंग ने उसनू चड़किया ते मैनू चुक के अपनी कोडी ते सोट लिया ओस तों पिछो मैनू नहीं पता की होया जां की ना होया मैं बेहोश हो गया सि दूजे दिन जद मैनू होश आई ता मैं अपने करदे बरांडे विच प्या सि मेरी मादियां अख्खां रो रो के लाल हो चुकियां सन बस बाच गया हुण फिकर ना करो डर्नाल सैम गया सि अली जवा की ते हैव चारा अंद्रों आवाज आई मैं बोल पछाने आता बाबा जी दा सि पाना वाई गुरुदा परलो यह आगी सि माने हंजुआ विच्चों आख्या ते मेनू गोद विच लेके कुटन लग पई तु ढर्ग्यासी पूत मैं सदके जामा अपने पूत दे माने आख्या ते दुपटे नाल अपने हंजुआ पूँच के मेरा मूँ साफ करन लग पई सदके वारी जायो पहला शी इद्धा दा प्रशाद जड़ा आलो जना दी किर्पाना ली दी जान बक्षी होई या बाबा जी ने ड्योडी विच्चों से आनी गल कीती बीबी, नूरे दे टेड विच मेरे सामने बर्ची वजजी सी मैं चेता करके मानू आख्या ते रैम ते किते है? मैं पुछ्या उन मैं एन होश विच्च साम माने रोरो के दस्या के नूरे दिया पेना जैना ते रैम तेनू जथे वाले नाल ले गए सान ओ अपने नाल मुसल्माना दिया होर भी कई मुट्यारां चुक्के ले गए सान साई दे दो में हाथ ते एक लात वड़ी गई सी नूरे दी ओथे जान निकल गई सी साड़े पिंड दे एककी मुसल्मान वड़ देते सन जड़ा भी पीले पटके, कड़े, जा नमे कच्छे वाला विखाई देता नई सी छड़्या गल्ला कर रही मेरी मा दियां अक्खा पत्राओं दियां जा रही यां सन शाम नू जड़ा सी शहीदी पशाद्ज रौन चल लेता सारे आंदे चेरे ते एक देशक्चे इछाई होई सी बाबा जी नू कुछ भी नई सी सोज रहा किसे ने दस्या के बाबा जी दा पोसी वाला लंगोटिया मित्तर कनशाम दास अपने किसे मुसल्मान साथी नू पीला पटका देण चल लिया सी उनू मुसल्मान समझ के ओदे वी छुरा खोब दिता सी उन्ना को लेनी वेली कित्थे सी के पूरण पुछ गिच कर दे उन्नाने साधे पिंड तो अगले पिंड विच भी लुट मार करनी सी सुन्नी वर्गे निके जाई पिंड विच्चों पांच-छेसो बंदया दे जथे जोगा तन माल किमें प्रापत हो साकदा बाबा जीनू कंशामदास दी मौत दा एड़ा सद्मा सी के शहिदीं पॉंच के अरदास कर द्यावियोना दे कदम डोल रहे सन मरने नू ता कंशामदास ने वी एक दिन मरना ही सी बाबा जीने आप वी कड़ा बैठे रहना सी पर शामदास न पला तो खेनार मारया गया सी पर ओ कड़ा बाचरह सन जिनने अमरित चकन तो दोग दिन पिछों ही गल गल उतते तोबा तोबा जा अल्ला अल्ला दी था वाईगरू वाईगरू ते राम राम केना सिख लिया सी ते कंगे कडे ते पटके पैन ले सन इस दे उल्ट ओ मुसल्मान जथे वालेया दी नजर नहीं चड़ सके जिनने पिंड चड़ के पाकिस्तान जाना ता परवान कार ले आ सी पर हिंदू बढ़ना परवान नहीं सी कीता पीले पटके जा नमे कच्छे भी नहीं सन पैनने चार साहिब जादे, पंज प्यारे, ते चाली मुकते दी अर्दास कर देयां बाबा जी दी अवाज नू पता नहीं की हुंदा जा रहा सी अंतविच जद ओ, जिना तेरा नाम जप्या, वंड छक्या, देग चलाई, तेग वाही, तरमहेद, सीस, कुर्बा कैन लगे ता उन्हों दे कदम लडखडा आ गए ते उन्हों दे हाथ वाला खूंडा डिग प्या बाकी अर्दास बापू जी ने ही समापत की ती फिर बापू जी दे क्याण अनुसार में शहीदान दियां पंजे समादियां ते पोरा पोरा परशाद रख के आया जिसनू मेरे वेखदे वेखदे ही शहीदान वाले पिपलां दे काँ छक गए बाकी सारे संसकार समापत करके जद बापू जी सानूवी परशाद वंडन लगे ता बापा जी ने रोक देता की गल बापू जी ने पुछिया ताके नू परशाद दे दे पोरा के साई दी कबरते विच रा आवे जाके बाबा जी ने तकिये वाल इशारा कर क्या क्या तकिये ते शहीदा विचकार केवल अद्धे खेत दी वित सी तकिये वाल वेख के मेनू नूरा याद आगया ते पिपल वाल वेख के रैम ते रैम ते ने मेनू एस पिपल हेट कूर के तक्या सी पता नहीं प्यार नाल, पता नहीं किर्ना नाल ते हुण उन्हों जथे वाले ले गए सन पता नहीं क्यों की मतलब बापु जी ने तकिये वाली कबरते पर शाद जड़ा ओन दा कारण पुछिया कल दा कलूका रहा याद है न बापु जी दे मुड़े उत्ते हाथ रख उन्हों शहीदा दी हद तो बार लजा días के बाबाजि ने उन्हा दे कन विच आख्या शहीदा दी हद विच शाएद उन्हा ने ऐसली गल नहीं किती के उना दे कोल ही उना दी करामात उत्ते शक करन नाल सराप मिल जान दा डर सी याद है बापु जी ने उत्तर दिता जिनना ने अमरित छक्याजियों मारे गए न बाबा जी ने स्वाल कीता बापु जी ने हाविच से रहलाया जड़े साई दी कबर नूँ पूझ दे रहे वो बाज रहे ने के नहीं इनना कहा के बाबा जी चुप हो गए मैं समझया नहीं बापु जी ने मुड आख्या नहीं समझया था ना समझ बाबा जी ने खिज की आख्या कल भारे कौन जान दा समाधिया दी था कबरा वली निकलाया फिर ए गल बाबा जी ने बौध हौली बापु जी दे कानविच कही ता के शहीद ना सोन लेन मैं पज के साई दी कबर ते परशाद राखाया ते बापु जी ने भी कोई इतराज ना किता पता नहीं योनानू बाबा जी दी गल समझ पई सी के नई एसी गुलजार सेंग संदू दी कहानी शहीद आवाज मानपृत सहोता